हेलो बच्चों, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। हम कर रहे थे प्रश्नावली तेरह पॉइंट एक, ठीक है, जिसमें हमने प्रश्न नंबर पाँच तक हल कर लिए थे। आज हम देखेंगे प्रश्न नंबर छः। छः है, एक छोटा पौधा घर संपूर्ण रूप से शीशे की पट्टियों से घर के अंदर ही बनाया गया है। शीशे की पट्टियों को टेप द्वारा चिपकाकर रोका गया है। यह पौधा घर तीस सेंटीमीटर लंबा, पच्चीस सेंटीमीटर चौड़ा और पच्चीस सेंटीमीटर ऊंचा है। नंबर एक, प्रयुक्त शीशे की पट्टियों का क्षेत्रफल क्या है? नंबर दो, सभी बारह किनारों के लिए कितने टैप की आवश्यकता होगी? तो सबसे पहले देखिएगा हमारे पास क्या दिया हुआ है, एल। एल कितनी दे रखी है हमें? एल दे रखी है तीस सेंटीमीटर। ठीक है बच्चों, इसके बाद हमारे पास क्या दिया हुआ है, एल के बाद हमारे पास दिया हुआ है बी, और बी हमें दे रखी है कितनी, पच्चीस सेंटीमीटर। इसके बाद हमारे पास दिया हुआ है एच, और एच हमें दी हुई है पच्चीस सेंटीमीटर। ठीक है, हमें क्या ज्ञात करना है? हमें ज्ञात करना है संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल। क्या ज्ञात करना है? एक सेकंड, पहली बार इसको यूज कर रही हूँ इसलिए थोड़ा सा माफ़ करिएगा बच्चों। संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल, ठीक है, संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल का फॉर्मूला क्या होता है? दो एल बी एल एच और बी एच। ठीक है बच्चों, दो एल बी एल एच और बी एच, इनकी हम वैल्यू रख देते हैं। चलिएगा, दो एल, एल कितना है हमारे पास? एल है हमारे पास तीस, तीस गुणा पच्चीस प्लस पच्चीस गुणा पच्चीस प्लस बी एच पच्चीस गुणा तीस। ठीक है बच्चों, फिर मल्टीप्लाई दो, तीस का गुणा पच्चीस से करना है, तीस का गुणा पच्चीस से करेंगे तो सात सौ पचास, पच्चीस का गुणा पच्चीस से करेंगे तो छः सौ पच्चीस और पच्चीस का गुणा तीस से करेंगे तो सात सौ पचास। ठीक है बच्चों, फिर सात सौ पचास, सात सौ पचास और छः सौ पच्चीस को जोड़ देंगे तो ये आपका आ जाएगा इक्कीस पच्चीस। दो का मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका आ जाएगा बयालीस पचास सेंटीमीटर स्क्वायर। ठीक है, तो हमारे पास जो पौधा घर बनाने के लिए जो शीशे की पट्टियाँ यूज में ली गई थी वो कितनी हैं? बयालीस सौ पचास वर्ग सेमी। ठीक है बच्चों, अब इसका दूसरा हिस्सा क्या है? दू-, इसका दूसरा हिस्सा है सभी बारह किनारों के लिए कितने टैप की आवश्यकता होगी, वो हमको बताना है, तो वो देख लेते हैं। सभी बारह किनारों के लिए टैप की आवश्यकता, तो देखिएगा हमारे पास क्या है, हमारे पास है एक पौधघर। ठीक है बच्चों, अभी इसको मैं बहुत अच्छे से चलाना नहीं सीख पाई हूँ, इसलिए माफ़ी चाहूँगी, थोड़ी सी दिक्कत मुझे आ रही है, दिक्कत ज़्यादा आ रही है, शायद कुछ दिनों में मैं इसको बहुत अच्छे से मैनेज कर पाऊँ। ठीक है बच्चों, अब देखिएगा ये जो पौधघर बना हुआ है इसमें ये एल है एक, ये भी एल है, ये भी एल है और ये भी एल है। ठीक है, तो हमारे पास चार तो हैं एल, ठीक, ये एच, ये एच, ये एच और ये एच। ठीक है बच्चों, समझ रहे हैं ना। तो हमारे पास चार हैं एच प्लस, देखिए ये गहराई है ये वाली, इसका मतलब चौड़ाई, ये भी चौड़ाई, ये भी चौड़ाई है और ये भी चौड़ाई है। इसका मतलब हमारे पास कितनी चौड़ाई हो गई है, चार बी। ठीक है, अगर हम चाहें तो इनमें से चार कॉमन ले लें, एल एच बी। ठीक है बच्चों, अब चार कोष्ठक अंदर एल की वैल्यू कितनी थी, तीस, पच्चीस और पच्चीस। ठीक है, चार गुना पच्चीस पच्चीस पचास तीस अस्सी, अस्सी मल्टीप्लाई कर दिया, कितना आ गया, तीन सौ बीस सेंटीमीटर। ठीक है, तो हमें जो टैप की लंबाई चाहिए होगी, टैप की लंबाई वो कितनी होगी, तीन सौ बीस सेंटीमीटर। ठीक है बच्चों, तो हमने ज्ञात कर लिया टैप की लंबाई। अब हम देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर सात। शांति स्वीट स्टॉल अपनी मिठाइयों को पैक करने के लिए गत्ते के डिब्बे बनाने का ऑर्डर दे रहा था। दो मापों के डिब्बों की आवश्यकता थी। बड़े डिब्बे की माप थी पच्चीस, बीस और पाँच, छोटे की माप थी पंद्रह, बारह और पाँच। सभी प्रकार की अतिव्यापकता के कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल के पाँच परसेंट के बराबर अतिरिक्त गत्ता लगेगा। यदि गत्ते की जो लागत है वो चार रुपये प्रति एक हज़ार सेंटीमीटर है तो प्रत्येक प्रकार के दो सौ पचास डिब्बे बनवाने के लिए कितनी लागत आएगी। ठीक है बच्चों, तो आप देखिए सबसे पहले आपको पता है कि बड़े डिब्बे की माप कितनी है, तो हम लिखेंगे, माफ़ी चाहूँगी, बड़े डिब्बे की माप बराबर है, एल बराबर है आपका पच्चीस सेंटीमीटर, बी बराबर है आपका बीस सेंटीमीटर और एच बराबर है आपका पाँच सेंटीमीटर। अभी ये जो पेन है उसको चलाने में मुझे थोड़ी सी समस्याएं हो रही हैं। हम क्या करते हैं, इस डिब्बे का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात कर लेते हैं। ठीक है, संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल। ठीक है बच्चों, संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होता है हम जानते हैं, दो L B B H L H, यही होता है। ठीक, अब हम इसमें रख देते हैं वैल्यू दो, एल की वैल्यू है पच्चीस, बी की वैल्यू है बीस, प्लस बी गुणा पाँच प्लस पच्चीस गुणा पाँच। ठीक है बच्चों, दो कोष्टक पच्चीस का मल्टीप्लाई ये हो गया पाँच सौ प्लस सौ प्लस एक सौ पच्चीस। ठीक, फिर वापस इनको जोड़ेंगे, हमारे पास आ गया सात सौ पच्चीस, मल्टीप्लाई किया चौदह सौ पचास सेंटीमीटर स्क्वायर। ठीक है बच्चों, हमारे पास क्या आ गया चौदह सौ पचास सेंटीमीटर स्क्वायर। लेकिन हमें कितने डिब्बे बनाने हैं ऐसे, ढाई सौ, दो सौ पचास डिब्बे बनाने हैं ना इस प्रकार के। ठीक है, तो हम इनके दो सौ पचास डिब्बे बनाएंगे। दो सौ पचास डिब्बे बनाने का पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होगा, दो सौ पचास डिब्बों का पृष्ठीय क्षेत्रफल कितना हो जाएगा बच्चों, जो हमारा एक चार पाँच जीरो आया था उसमें हम कर देंगे दो सौ पचास का गुणा। ठीक है, जब हम दो सौ पचास का गुणा करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा तीन छः दो पाँच जीरो जीरो, ये किस में आएगा, सेंटीमीटर स्क्वायर में। ठीक है बच्चों, ये हमारे पास आ गया सेंटीमीटर स्क्वायर में। ओके, लेकिन अभी हमें क्या निकालना है, हमें निकालना है छोटे जो डिब्बे हैं उनका भी पृष्ठीय क्षेत्रफल, और वो भी ढाई सौ हमको बनाने हैं। ठीक है, छोटे डिब्बे भी हमको कितने बनाने हैं, दो सौ पचास बनाने हैं। तो अब हम निकाल लेते हैं छोटे डिब्बे का पृष्ठीय क्षेत्रफल। ये हमने बड़े डिब्बों के लिए छत्तीस पच्चीस डबल जीरो निकाल लिया है। अभी हम निकाल लेते हैं छोटे डिब्बे का पृष्ठीय क्षेत्रफल। तो हमें पता है कि छोटे डिब्बे की माप क्या है, क्या पता है हमें, माप हमें पता है पंद्रह सेंटीमीटर गुणा बारह सेंटीमीटर गुणा पाँच सेंटीमीटर। ठीक है, अब इसका संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, दो L B B H L H, यही होगा। दो एल बी पंद्रह गुणा बारह, बारह गुणा पाँच और पंद्रह गुणा पाँच। ठीक है बच्चों, दो पंद्रह गुणा बारह कितना हो गया, पंद्रह गुणा बारह आपका हो गया, सॉरी पंद्रह गुणा बारह हो गया एक सौ अस्सी प्लस बारह गुणा पाँच हो गया साठ प्लस पंद्रह गुणा पाँच हो गया पिचहत्तर। ठीक है बच्चों, इसके बाद दो गुणा ये एक सौ अस्सी है बच्चों, ये हो गया आपका एक सौ अस्सी और साठ दो सौ चालीस और ये तो ये आपके हो गए बच्चों तीन सौ पंद्रह। ठीक है बच्चों, फिर तीन सौ पंद्रह का मल्टीप्लाई करेंगे दो से तो ये हो गए पंद्रह दूनी तीस, छः सौ तीस सेंटीमीटर स्क्वायर। लेकिन ऐसे डिब्बे भी हमें कितने बनाने हैं, हमें बनाने हैं दो सौ पचास। दो सौ पचास डिब्बों का पृष्ठीय क्षेत्रफल कितना हो जाएगा, छः सौ तीस गुणा दो सौ पचास। ठीक है, छः सौ तीस और दो सौ पचास का मल्टीप्लाई हो गया पंद्रह पचहत्तर डबल जीरो सेंटीमीटर स्क्वायर। ठीक है बच्चों, यहाँ तक हमने देख लिया था कि हमने छोटे डिब्बे की माप निकाल ली है। अब हम नेक्स्ट पेज लेते हैं और नेक्स्ट पेज पे हम देख लेते हैं कि दोनों ही छोटे एवं बड़े डिब्बे को मिला करके कुल कितना क्षेत्रफल बनता है। ठीक है, तो सबसे पहले हम लिख लेते हैं कुल क्षेत्रफल जो हमें लेना है। देखिएगा, दोनों प्रकार के डिब्बों का क्षेत्रफल, कुल क्षेत्रफल, कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल, कुछ भी मानिए आप। तो पहला वाला हम निकाल चुके थे, बड़े वाले डिब्बे का क्षेत्रफल हमारा कितना आया था, थ्री सिक्स फाइव। दो डिब्बे के क्षेत्रफल निकाला था ना हमने, तो एक तो बड़े डिब्बे का था और एक था छोटे डिब्बे का। तो बड़े डिब्बे का हमारा आ गया था three six two five double zero plus छोटे का आ गया था one five seven five double zero. ठीक है, सेंटीमीटर स्क्वायर, ये दोनों हैं, इनको हम जोड़ लेते हैं। जोड़ने के बाद हमारे पास आ गया five two zero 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 centimetre square. ठीक है बच्चों, अब हमें देखना है क्या प्रश्न में दिया हुआ है कि ये जो डिब्बे बनाए जाते हैं, इन डिब्बों के लिए एक अतिव्यापन होता है जिसकी वजह से एक्स्ट्रा हमें गत्ता लगाना होता है। तो अतिव्यापित जो गत्ता है हम उसका क्षेत्रफल निकाल लेते हैं। तो अतिव्यापकता जो है जिसका क्षेत्रफल हमें निकालना है ये कितनी है, इस टोटल क्षेत्रफल की पाँच परसेंट है। ठीक है, तो पाँच दो जीरो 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 का हम निकाल लेते हैं पाँच परसेंट। ठीक है बच्चों, तो इसका हम कर लेते हैं मल्टीप्लाई का की जगह गुणा लिख देंगे और फिर पाँच परसेंट का सौ, ठीक है? एक जीरो से एक जीरो और एक जीरो से एक जीरो क्रॉस कर देते हैं। तो दो जीरो क्रॉस हो गई, यहाँ दो जीरो क्रॉस हो गई, यहाँ। फिर मल्टीप्लाई कर देंगे तो दो जीरो पहले से हैं तो उनको लिख दें, पाँच का गुणा दो से किया तो दस, पाँच का गुणा पाँच से पच्चीस और एक छब्बीस, छब्बीस हज़ार सेंटीमीटर स्क्वायर। ठीक है बच्चों, ये आ गया हमारा। तो अब हमें निकालना है टोटल जो गत्ता है वो कितना लगा होगा। तो पहले का हमारे पास है पाँच दो डबल जीरो डबल जीरो, फिर उसमें हम जोड़ देंगे छब्बीस हज़ार, दोनों को जब जोड़ देंगे उसके बाद हम टोटल जो आया है हमारा क्षेत्रफल उसमें तब हम उसके खर्चा निकाल पाएंगे। तो डिब्बे बनाने में लगा गत्ता क्या होगा, कुल गत्ता जो है वो हम कैसे निकालेंगे, जो हमारा टोटल पहले से था five two double zero double zero plus छब्बीस हज़ार, यही तो था। इनको दोनों को जोड़ दिया, दोनों को जोड़ने पर हमारे पास आ गया एक दो तीन जीरो पीछे छः चार, ठीक, यह आ गया five four six triple zero centimetre square. ठीक है बच्चों, अब हमारे पास दिया हुआ है खर्चा, हमें निकालनी लागत। लागत क्या होती है, लागत होगा कुल जो क्षेत्रफल है वो इनटू हमारी जो दर है उसका गुणा करना है हमको। ठीक है, तो कुल क्षेत्रफल गुणा जो मूल्य दर है वो। ठीक है बच्चों, कुल क्षेत्रफल हमारा कितना है हमने देख लिया five four six triple zero, मूल्य दर थी चार रुपये प्रति एक हज़ार सेंटीमीटर पर, तो एक हज़ार सेंटीमीटर पर थी तो एक हज़ार का हम दे देंगे भाग। ठीक है, तीन जीरो से दर तीन जीरो क्रॉस कर देंगे, एक दूसरी से दूसरी और तीसरी से तीसरी। ठीक है, अब हम कर देंगे मल्टीप्लाई चार का छः से, तो छः चौक चौबीस हासिल के दो, चार चौक सोलह, दो अठारह, आठ, पाँच चौके बीस और एक इक्कीस। ठीक है, तो इक्कीस चौरासी रुपये, दो हज़ार एक सौ चौरासी रुपये। तो हमारी लागत कितनी आ गई बच्चों, दो हज़ार एक सौ चौरासी। ठीक है, इतनी बात आपको स्पष्ट हो गई होगी। अब चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न पर। नेक्स्ट प्रश्न है आपके सामने, परवीन अपनी कार खड़ी करने के लिए एक संदूक के प्रकार के ढांचे जैसा एक अस्थायी स्थान तिरपाल की सहायता से बनाना चाहती है, जो कार को चारों ओर से ऊपर से ढक ले। सामने वाला फलक लटका हुआ होगा जिसे घुमाकर ऊपर किया जा सकता है। यह मानते हुए सिलाई में लगा समय तिरपाल का अतिरिक्त कपड़ा नगण्य होगा। आधार विमाव चार मीटर तीन मीटर और ऊंचाई दो पॉइंट पाँच मीटर वाले इस ढांचे को बनाने में कितनी तिरपाल की आवश्यकता होगी। ठीक है बच्चों, तो हम बना लेते हैं एक आइडिया, मतलब तिरपाल का एक चित्र बनाने का प्रयास करते हैं कि वो किस प्रकार के ढांचे में रखा होगा। ठीक है, इसके लिए हम घन बना घनाभ बनाने का प्रयास कर रही हूँ मैं, जो मुझसे नहीं बन पा रहा है अभी, क्योंकि मैं इसे अभी नया नया स्टार्ट की हूँ इसको चलाना पेन को। तो हम बना रहे हैं घनाभ जिसका एक ढांचा बनेगा। ठीक है बच्चों, <clears throat> ये बन गया है। अब प्रश्न में क्या दिया हुआ है इसको हम समझते हैं कि गाड़ी रखने के लिए फर्श पर हमें तिरपाल लगाने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। यहाँ तो टाइल्स वगैरह लगी हुई होंगी, तो इसको हमें हटा देना है कुल क्षेत्रफल में से, ठीक है बच्चों। एक तो ये बात है कि कुल क्षेत्रफल में से माइनस कर देना एल बी, या हम दूसरा तरीका भी अपना सकते हैं। हम क्या करें कि ये जो चार दीवारें हैं, इन चार दीवारों का क्षेत्रफल निकाल लें और छत का क्षेत्रफल निकाल लें, फर्श का उसमें आएगा नहीं। तो इस प्रकार से चार दीवारों का क्षेत्रफल और एक उसका क्षेत्रफल आ जाएगा छत का, तो वो ढांचे का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल हो सकता है, ठीक है। तो ढांचे का पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या हो गया, पृष्ठीय क्षेत्रफल हो गया चारों दीवारों का क्षेत्रफल और प्लस आपका हो जाएगा छत का, ठीक है। इसको नीचे से हटा देंगे हम, तो चारों दीवारों का क्षेत्रफल प्लस आपका छत का क्षेत्रफल, ठीक है बच्चों। चारों दीवारों का क्षेत्रफल कितना होता है, two L plus B into H, ठीक है। और छत का हो गया एल इंटू बी, क्योंकि छत में क्या होगी, लंबाई और चौड़ाई, ऊंचाई तो उसमें होने से रही, तो छत में होगी एल इंटू बी, ठीक है। अब हम इनका रख लेते हैं मान, क्या रख लेते हैं, वैल्यू, नया पेज ऐड कर लेते हैं। तो पृष्ठीय क्षेत्रफल होगा two L plus B into H plus L into B, ठीक है। वैल्यू रख दी, एल की वैल्यू कितनी है चार, बी की वैल्यू है तीन और एच की वैल्यू दो पॉइंट पाँच, और इसी प्रकार से चार इंटू तीन, ठीक है। अब इनका जोड़ लेते हैं दो, और ये हो गया सात, और ये हो गया दो पॉइंट पाँच, और ये हो गया बारह, ठीक है बच्चों। दो पॉइंट पाँच का मल्टीप्लाई दो से करेंगे तो पाँच, और पाँच का सात से कर देंगे थर्टी फाइव हो जाएगा, तो ये हो गया थर्टी फाइव और ये हो गया ट्वेल्व, जोड़ देंगे फोर्टी सेवन मीटर स्क्वायर। तो जो हमको ढांचा बनाना था वो आ गया फोर्टी सेवन मीटर स्क्वायर, ठीक है। जय श्री कृष्णा, नमस्कार।